हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही बच्चों। Class-12th Chemistry Ncert में आपका चैप्टर चल रहा बच्चों टेन, जैव अणु, जिसमें आज का टॉपिक है पेप्टाइड बंध। देखिए बहुत ही सिंपल है, पेप्टाइड बंध है क्या, इसे हम एक एमाइड बंध के नाम से जानते हैं और एमिनो अम्ल के बीच बनने वाला बंध है। देखिएगा बच्चों, हमारे पास मान लीजिए दो एमिनो अम्ल है। वैसे आप लोगों ने पढ़ा है कि प्रोटीन किसके संघनन से बनता है, एमिनो अम्लों के संघनन से बनता है। एक एमिनो अम्ल ये है, दूसरा एमिनो अम्ल, दूसरा एमिनो अम्ल आपका ये है, ठीक है। अब देखिए एमिनो अम्ल की परिभाषा आपने पढ़ा है कि भाई नाइट्रोजन युक्त जटिल कार्बनिक यौगिक है, और एमिनो अम्ल में एक कंडीशन है कि एमीन समूह भी होना चाहिए और एक कार्बोक्सिलिक समूह भी होना चाहिए। मतलब इस एमिनो अम्ल में एक आपका एमीन समूह है NH2 और कार्बोक्सिलिक समूह है, ये तो कंडीशन दे के रखा है। इसमें भी आपका एक आपका एमीन समूह है और एक कार्बोक्सिलिक समूह है, एक से भी अधिक हो सकता है लेकिन एक होना ही चाहिए। अब होता क्या बच्चों, जब एमिनो अम्ल के दो अणु आपस में बंध बनाते हैं, और वो कैसे बंध बनाएंगे, एक एमिनो अम्ल के कार्बोक्सिलिक समूह से, ठीक है, देखिएगा जरा, एक एमिनो अम्ल के कार्बोक्सिलिक समूह से और दूसरे एमिनो अम्ल के एमीन समूह से आपस में ये बंध बनाएगा, लेकिन इसके बीच हाइड्रोजन अणु निकलकर बाहर होगा। कैसे, आपका यहाँ पे COOH है बच्चों, यहाँ पे आपका NH और H कर सकते हैं इसको। अब यहां से OH और H उठेगा और क्या बना देगा, H2O, H2O बाहर हो जाएगा। फलस्वरूप आपके पास जो दो एमिनो अम्ल हैं, यहाँ पे आपका हो गया CO और यहाँ पर हो गया NH। तो यहाँ पे जो बंध बना बच्चों, ये जो बंध है, इसी बंध को हम बोलते हैं पेप्टाइड बंध या एमाइड बंध। अर्थात एमिनो अम्लों के बीच बनने वाला जो बंध होता है उसे बोलते हैं हम पेप्टाइड बंध, ठीक है। यहां पर देखिए पेप्टाइड बंध एक एमाइड बंध है जो COOH समूह एक अल्फा एमिनो अम्ल के तथा दूसरे एमिनो अम्ल के NH2 समूह के बीच जल के एक अणु के निष्कासन द्वारा बनता है। मतलब एक एमिनो अम्ल का जो आपका कार्बोक्सिलिक समूह है और दूसरा एमिनो अम्ल है उसके एमीन समूह से जब एक आपका H2O अणु मतलब जल का अणु बाहर निकलता है तो उनके बीच जो बंध बनता है उसे हम बोलते हैं पेप्टाइड बंध। अब यहां पर मैं एक एमिनो अम्ल लेकर चलता हूं, आपको समझाता हूं। एमिनो अम्ल का पहचान ही है बच्चों, क्लियर है कि भाई साहब उसमें एक आपका एमीन समूह और एक कार्बोक्सिलिक समूह होना चाहिए, इतना ध्यान रखना, ठीक है। जैसे मैं कहता हूं यहां पर NH2, ठीक है, सी एच टू, भाई एन एच टू है एमीन समूह और आपका सी ओ ओ एच है। दूसरा आपका हो गया एन एच और इसको एच कर सकता हूं बच्चों, फिर सी एच टू और सी ओ ओ एच। अब देखिएगा यहां पे जब ओ एच और इसका एच तो क्या बना देगा आपका एच टू ओ, मतलब माइनस का एच टू ओ बाहर हो गया। फिलहाल अब बचने वाला जो यहाँ पे उत्पाद है वो किस प्रकार से हो जाएगा, एच टू एन, ठीक है बच्चों, एच टू एन और यहाँ पर आपका हो जाएगा सी एच टू, बचेगा आपका सी ओ, और यहाँ पे जो बंध बनेगा एन एच के साथ, इसी को हम बोलते हैं बच्चों क्या, इसी को हम बोलते हैं एमाइड बंध। ये जो यहाँ पे बंध बना ये आपका एमाइड बंध बन गया। क्लियर? बोला था ना कि दो मिनट का तो वही है, सिंपल है। ये आपका ग्लाइसिन है, ठीक है, ये क्या है बच्चों, ग्लाइसिन है। ग्लाइसिन के दो अणु आपस में मिलकर के संघनन बना लिए, फिर यहाँ पे पेप्टाइड बंध का निर्माण हुआ। ऐसे ही आप कई सारे यौगिक ले सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बच्चों, ये आपका कार्बोक्सिलिक समूह, ये आपका एमीन समूह, दूसरे एमिनो अम्ल के एमीन समूह से क्रिया करके एच टू ओ बाहर निकाल दिया और ये बीच में जो बना बंध बच्चों उसे हम पेप्टाइड बंध कहते हैं। तो आप लोगों को स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और दो नंबर में इससे ज़्यादा पूछेगा क्या भाई, इतना ही तो पूछेगा दो नंबर में। छोटा सा टॉपिक है, मैं सोचता हूँ एक भी टॉपिक छूटने ना पाए और आपको बोरिंग भी ना लगे। बस आप लोगों को यदि इसका नोट्स लेना है तो कंटेक्ट नंबर है nine six eight five two nine nine one four nine, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। एक छोटा सा अमाउंट चार्ज लगता है, लेकिन प्रॉपर रूप से नोट्स दिए जाते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।